दोस्तों, क्या जन्म के बाद बिच्छू अपनी मां को खा जाते हैं? आपका इस बारे में क्या कहना? वेल दोस्तों, कई बार भोजन ना मिलने की स्थिति में बिच्छू अपने मां को खा लेती है और ऐसा सिर्फ अपने जीवन को बचाने की स्थिति में करती है, यानी कि survival के लिए। वहीं जन्म के तुरंत बाद बिच्छू के बच्चे अपनी मां की पीठ पर चढ़ जाते हैं और ये अपनी मां की पीठ पर तब तक रहते हैं जब तक कि इन बच्चों की बाहरी स्किन पूरी तरह से कठोर नहीं हो जाती है और इनके पंजे और डंक पूरी तरह से विकसित नहीं हो जाते हैं। दोस्तों, ये अवधि 10 से 25 दिन तक की होती है और कुछ बच्चे 2 साल तक अपनी मां के पीठ पर लदे ही रहते हैं। वहीं मां अपने बच्चों को प्रोटेक्ट करती है और शिकार करके उनके लिए भोजन का प्रबंध करती है। इसी के साथ ही साथ कई प्रजातियों में बिच्छू के बच्चे मां की पीठ की पौष्टिक जर्दी की थैली को अब्सॉर्ब करते हैं, लेकिन हाँ, बिच्छू के बच्चे अपनी मां को नहीं खाते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, क्योंकि इससे हमें ऐसे ही वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है।